अवध चालीशु और अवध राम जन्मनों उत्सों मनावी ने पचिस्वी द्या गोकुल तरप प्रयास करेशु। अवध पुरी रभू कुल मनीराओ। बेल बेने तले ही दसरत नाओ। अवध पुरी रभू कुल मनीराओ। बेल बिदिन पेख शरत नाओ। धर्मधुरंदर दूननिति ज्यानी रनयभक्ति मतितारंक पांदी। धर्मधुरंदर दूननिति ज्यानी रभू कुल मतितारंक पांदी। अयोद्या के राजा दश्रत नाओ। धर्मधुरंदर दूननिति ज्यानी और केवल ज्यानी ही नहीं अपितू रदय में भक्ति भी है। मति सारंग पांदी त्रण राणी हो इननी कौशल्या समित्रा केकई पन पुत्र नहीं गुरुदेवने विंति करी। श्रंगी रुशीने बोलावामा आव्यो पुत्रेश्टी यागे कर्यो। ए यग्यमा यगी नारायन भगवान प्रसंद धया चरु आपियो ए चरु विशिष्टी जी ये दश्रत जी ने आपियो। केकई ने अंत्मा मल्यू चरु एटले थोड़ीक नाराजगी थई चरु ने फेकी दिदू। पची पाचो पस्चा ताप थयो। दुखी थई एटले कौशन द्याजी ये। जी सहर दया आती। येमिने पोताना चरु नो एक भाग केकई ने आपियो। त्रणे रानियों ये प्रशाद ग्रहन करियो। केवाईचे के ओलू जे चरु फेक यू एक घीते ने उपाडी ने लेगियो। परवतोनी हार माडाओं मा ज्या अंजनी देवी तपस्या करी रहा था। ये चरु एमना खोडा मा नाख्यू। और ये अंजनी देवी ये चरु ने ग्रहन करियो प्रशाद ने। ये लिए एमने जाती हनमान जी प्रगट गया। अवे आत्रणे प्रशाद लीदो दीरे दीरे समय निकडवा लागयो। राजा की सभा भरी हुई। सब मंगल समाचार की प्रतिक्षा कर रहे हैं। अब कोई भी घड़ी में बधाई के समाचार मिल सकते हैं। सभा भरी हुई है, राजा पिराजमान है, प्रजा बैठी हुई। वहीं से कौशल्याजी के वहां से एक सकी दोड़ती हुई आई। सभा में आके बधाई देने लगी। फुल्सिदास जी ने बड़ा सुन्दर वंडन किया। नौमिति धी मधूमास मुनीता। शुखल पक्षविधित हरिस्प्रीता। नौमिति धी मधूमास कुनीता। सुखल पक्षविधित हरिस्प्रीता। मध्य दिवसे अंधी शीतना दामा। पावन काल लोक विश्रामा। सभी दिशायर कवित्र हो गई ब्रामन वेद घोष्ट करने लगे। सुखल पक्षविधिती मध्य दिवस न कर्मी न ठंडी। देवताओं का हर्शुवा गर्बस्त भगवान की स्तुधी करने सभी आये। और एसे सुंदर गिन में वही पे कौशल्या जी के भवन से एक सकी दोड की वी आई। कहा राजन बधाई हो। एक सुंदर पुत्र प्रगट होने की बधाई मिली। वही साथी साथ केकई के वहां से एक सुंदर शाम पुत्र प्रगट होने की बधाई मिली। सुमित्रा जी के वहां से दोगवर पुत्र प्रगट होने की बधाई मिली। राज्य में उस्तों मुनाने में आया मंगल वाध्य वगाडवा माव्या रुशियों नमन्वा आनंद थोयो प्रजा आनंद उत्साहाती नाच कान्द परवाला गिया माता कौशल ले प्रभुना दर्शन पर याने स्तूति करवाला गिया ये सुर्समुह भिनती करी पहुंचे निज निज दाव हे जग निवास रभु प्रगते हे अखिल लोग विष्राप अब प्रगत कृपाला दीन जयाना हारशिस महतारी उदिधन हारी पत्थुतरूप निहारी पोचन अभिरावातन वनश्यामारी जयावित भुचचारी गूसन जन नालान यन दिसाला सोभासिंद करारी अब प्रगत कृपाला दीन जयाना भुचल्या हितकारी प्रहमांग निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिवेत कहे मन्होर सोभासि यह उपहासि सुनत दीर मत धिर नर्य प्रगत कृपाला दीन जयाना भुचल्या इतकारी माहताप निबोडी सोमत्नी डोडी नजुचल्या यह रूपा प्रगत कृपाला दीन जयाना भुचल्या इतकारी सुझ बत्रन सुझाना द्योदन ठाना वोई बालक सुझ धूपा यह छारिक जगावह यार्पत पावहि तेन परहि भुचूपा प्रगत कृपाला दीन जयाना भुचल्या इतकारी यह भिप्रदें सुर्शस्त्रीत रिन्हो मनुझ अवतार यह विजीच्छा निर्वित प्रनुपा खुझ छुदन भुपा जराम राम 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 जराम राम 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 रूप लक्ष्मन शेषा अवतार भरत शंक अवतार और शत्रग्न चक्र अवतार अगर अभे अढ़ार बे अध्यार है मां के राम Яननने वण्ञन करवाम अब्युक्त सुन्दर रामायन नी लिला हो अहिया प्रसंग आपया छे एना पच्छी आगड लवकुष ना वन्ष नुँ वन्णन कर्यू निविना वन्ष नुँ वन्णन कर्यू पच्छी चंद्र वन्ष सूर्य वन्ष नी कथा संबड़ाविया हवे चंद्र वन्ष जा अत्री अत्सु ए चंद्र वन्षमाज आगळ जमदगनी परशुरामजी सहस्त्रा जुन आदी अनेक सुन्दर सुन्दर चरित्रों नुँ वन्णन करवा माव्यू ययाती नुँ चरित्र बेद्ध्यायो माव्यू जे ययाती ना पुत्र यदुए धर्म माटे धनने छोड़ी दिदू एवा यदु कुल्मा भागवाननो जन्म थयो एज ययाती ना पुत्र यदु एना वन्षमा सुर्सेन एना आहुक आहुक ने बे पुत्र उग्रसलेन अने देवक देवक ने साथ कन्याओनो विवाला वसुदेवजी साथे थयो अने सवती नानी कन्या अने वसुदेवजी थी द कारा ग्रमा भगवान नो प्रागट्य थयो पछी ब्रजिमा पधार्या त्या अग्यार वरश वावन नी लिला करी पछी चौद वरश मतरा लिला करी सो वरश द्वारका लिला करी क्रिष्ण कथा समढ़ावी परिक्षित दी केटली लालसा छे क्रिष्ण कथा सामढ़ावा माटे ये शुगदेवी जी परिक्षा लेवा माटे शंग्षित मा कथा करी इनी साथे ज आओ विस्तार थी क्रिष्ण कथा क्रिष्ण नन्महोस सवन आनन्द लेवा माटे अहिं आज आनोमस कंदने विराम आपी ने आपड़े गुधा दश्मस कंदमा प्रवेश करी श्री भागवत भगवान की जय परिक्षित जी कहते हैं कथे तू वन्ष विस्तारो भवता सोम सूर्ययो राज्यां चुबय वन्ष्याना चरितं परमाहरं अवतिर्यय दुर्वन्षे भगवान भूत भाव नहां कृतवान यानि विश्वात्मा तानिनों वदविस्तरा परिक्षित जी केते हैं है भगवन कथी तो वन्ष विस्तारो भवता सोम सूर्ययो हो आपे सोम सूर्ययो हो एटले चंद्रवन्ष एटला सूर्य वन्ष इन्हीं दिव्य कथा एवन्ष मां जन्मेला राजाओन दुल्लब चरित्रा आपे मनें श्रौन कराव्यां अवे क्रतवान याने विश्वात्मा जे विश्वात्मा सुरूप छे एनी कथा एक क्रिष्ण कथा सामडवा माटे मारू मन लाळाईत थहो छे अवे एक क्रिष्ण ना दिव्य चरित्रों एक-एक सुन्दर लिलाओन विस्तार थी आप वन्नन करो अवे एक कथा सामढ़वा माटे मारू मन लालाई तो थे उचे जहां परिक्षित जीन जिग्या सा जोई शुदेव जी फरीती परिक्षा लेही के राजन चार दिवस निकड़ी गया तारे के जलपान करूँ होए चा अजी आएवा नथी एमने मनों आवे क्रिष्ण एने वार लागे अन्य परिक्षित एने चार दिवस निकड़ी गया एवो आसन सिद्ध थयुँँछे सोचे केवी सभा केवी एकाग्रता केवी तल्लिन था शुकदेव जी कहे कहीं फलाहार स्रेवन करीलो परिक्षित जी क प्राध थियो हवे मने कोई त्रूशा न थी लागी हवे तो केवल क्रिष्ण कथा सामबड़ाव माटे मारू मन लालाई थे उचे आप विलंब न करो शिग्राती शिग्र ए लिलाओनों प्रारंब करो विस्तार करो शुकदेव जी परिक्षित राजानों अभिवादन करत से धाई अने ब्रह्मा जी ए पृत्वी अने बध्धा देवताओं ने लईने क्षिर सागर पर पधार्या अने तेया पुरुशुक्त द्वारा भगवान निस्तूति करी कि उन सहस्त्रसेशा पुरुशह सहस्त्राक्ष सहस्त्रपाः सपोमे जर्वतास्पृत्वाः अध्यतिष्ध दशामुदं पुरुशह पेवेदं सर्वं यत्भूतं यत्यभाव्यं पुरुशुक्त के द्वारा भगवान की स्तूति करने में आई उसी समय ब्रह्मा जी को भगवद वानी सुनाई दी और उस भगवद आज्या का पालन करते हुए ब्रह्मा जी कहते हैं हे पृत्वी आपनुझे दुख छे ए दुख नुख कारण भगवान पहलाती जाने छे हवे आपना दुख ने दूर करवा माटे देवताओनों हित करवा माटे भगवान जल्दी जु पृत्वी उपर अउतरित थशे पधार शे देवताओने कहुँ के आप यदु कुल मा जन्मलो और भगवान ने लिला मा सही होगा आप चे शुक देव जी कहे छे राजन ये समयनी वाद छे के जारे मत्रा नगर उग्रसलीन राजा राज्य करता मत्रा नगर नी राजकुमारी देविकी नो विवाव सु देव जी साते तोयो और जारे विदाई आप आमाटे कंस सार्थी बनी ने जाई छे त्यारे आकाश्वानी क्यारे मूर्ख कंस जे नी तु विदाई आपी रहो छे एनो ज अष्टम गर्वे तारो काल छे अहिया सुकाम आता आश्वानी थाई शी महाप्रभुजियना कारण बताविया सुबोधनी माहा हमना आपने पास समय नो अभाव छे अटले आ जे निरोध लीला जे दश्मसकंद ले निरोध लीला जेनी पूर्व भूमी का ये आपने आउती काले प्रारंभ मा जोई शो शी महाप्रभुजिये पन यहां सुबोधनी प्रगट करी के आकाश्वानी शुकाम थाई तो दे वसुदेव जी ने मतीमा भगवान प्रवेश करी ने देविकी ना प्राणनी रक्षा करावी अने वसुदेव जी कईयो के हूँ वचन आप पूछू के आना बाल कोने हूँ आपने सोंपी देश अने पची हवे बंदेने नजर केदमा राख्या धीरे धीरे समय निकड़तो गयो एक पची एक छव पुत्र थया एक छव पुत्र भगवान ना छव धर्म सुरूप छे मरीशी रुची ना पुत्र जेने ब्रमाजी नो श्राप लागे हो तो छव पुत्रों नी आने हत्या करी ओने हवे भगवाने माया ने आगिया आपी कि आज देव की जीना अंदर रहे लो जी सात्मों जी गर्भ छे इने रोहीदी जीना गर्वमा स्थापित कात्रों अजरी माया एक डेवकी जीना गर्व नुकर्शन करें बदा ने लागे आगे हो आने हवे शुक्देव जी केढ चे के राजन घीरे धीरे भग्वाण ना प्रागत्यनों समय आवयो भग्वान वसुदेव जीना माद्यम रही देव की जीना गर्भ मा बढारया सउत्ती पहला भग्वान नो प्रागत्य वसुदेव जीनी मतीमा थेवू छे सबसे पहले भगवान वसुदेव जी की मती में प्रगट हुए और फिर उस तेज को अपने नेत्रों के माध्यम से देविकी जी के गर्भ में स्थापित किया है अन्य हवे जां देविकी जीना गर्भ मा भगवान पधार्या एवुद देविकी जीनु तेज वध्यू कंस ने खबर पड़ी गई कि हवे मने मारवा वाडानो आना गर्भ मा आवी गयो छे पर कंस ने विचारियों कि हमना आने मारवु योग्य नहीं ले प्रतिक्षा करवाला गयो शी महाप्रभु जी कहे छे समझावे छे कि जो कंस ने खबर पड़ी गई थी कि आना गर्भ मा वे ना कालनो जन्म थई गयो छे ए इच्छा करत ए चाहता कंस तो उसी समय देविकी को मार सकता लेकिन उसने देविकी को नहीं मारा क्यों क्योंकि शी महाप्रभु जी कह रहे हैं कि हवे ठाकुर्जी देविकी जीना गर्भ मा पधारी गया छे अने जेना गर्भ मा जेना भीतर भगवान होए एना दर्शनकरीने बुद्धी परिवर्तित थाई जाए एमा क्या आश्चर्य छे कंचनी बुद्धी परिवर्तित धेगे प्रतिक्षाकरवाला के धीरे धीरे समय निकड़ेओ अने हवे बध्धा देवताओ जानी गया के प्रहु अवे गर्भम मा पधारीया छे तो बध्धा देवताओ कारह ग्रम मा अब्या गर्भस्त भगवान निस्तुती करी रहा छे साथ्या भरतं सथ्या परांति साथ्या स्ययोंनी वीतंत्य साथ्ये साथ्या स्या साथ्या मृत् नेत्रं सेथ्मकंत्वां शर्यन प्रवंना देवताओं कहेजे प्रभु आप सत्य छो सत्य संकल पुछो सत्यज आपने प्राप्त करवानू एक मात्र साधुन छे स्रुष्टी ना पुर्व प्रले ना पश्चात अने संसार ने स्थिति ना समय आ बदी असत्य वस्थाओं मा आपच सत्य सरूप छो पृथ्वी जल तेज वायु आकाश आ पांच द्रश्यमान सत्य ना आपच कारण छो आप आज जगत ना प्रभात सरूप छो आपनी मदुर्वानी अने समदर्शन ना प्रवर्तक छो हे प्रभु आत सत्य सरूप छो हमें बध्धा देवताओ आपनी शरण मा छिए पंदर कौर मां दे काया ताओ इस्तुति करी सोड मुष्शिलोक देव की जीना अभिबाधन रूप मां आप योड़्ले सोड नकाल आया, समय आया